दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको मिस्स डॉली खन्ना की कहानी सुनाने जा रहा हूँ जिन्होंने सिर्फ एक शेर से अपने पांच लाक रुपे को पच्चिस करोड रुपे बनाया था सिर्फ चार साल में बहुत ही इंट्रेस्टिंग स्टोरी है तो पूरी वीडियो को ज जलगे है और अगर आप अपने अग्या-पर्टेशन चाहते हैं तो मैंने अंग्या चाहते한다 आप व्हीं पर्टेशनान्ग में कि नाम आता है और अगर आप चाहन तो आप बहुत ऑफटे केरी कि estáionar Brendano, ale sure that using the में भी अपना अकाउंट खलवा सकते हैं सो शुरू करते हैं आज की स्टोरी तो एक्च्वल में इस स्टोरी डॉली खना की नहीं बलकि उनके हस्बेंड राजीव खना की है क्योंकि उनका पोर्टफोलियो उनके हस्बेंड मिस्टर राजीव खन्ना ही मैनेज करते हैं तो मिस्टर राजीव खन्ना ने 1986 में क्वैलिटी मिल्क फूड्स एंड आइस्क्रीम का बिजनिस शुरू किया था उनका बिजनिस बहुत अच्छा चला और उन्होंने 1995 में हिंदुस्तान उनिलिवर को अपनी कंपनी बेच दी अपनी कंपनी बेचने के बाद उन्हें एक अच्छा अमाउंट मिल गया था जिस अमाउंट को वो इन्वेस्ट करना चाहते थे बट उन्हें पता नहीं था कि कहां इन्वेस्ट करें इसलिए उन्होंने अपना पैसा fixed deposit में रख लिया फिर 1996 में सिर्फ शौक के लिए उन्होंने share market में investment शुरू किया और सबसे पहले सत्यम computers नाम की company में invest किया आप यकीन नहीं करेंगे लेकिन उन्होंने सिर्फ ये सोच कर उस company में invest किया था कि उनके पडोसी का बेटा उस company में job करता था तो कोई logic ही नहीं था उस investment के बीचे बट इस investment को करने के बाद उन्हें लगा कि tech company में बहुत scope है और उनका पैसा कई गुना हो सकता है तो उन्होंने ऐसी ही tech company में बहुत सारा पैसा लगा दिया उनका पैसा year 2000 में तीन गुना हो गया था तो उन्होंने वो पैसा निकाल दिया बट जैसे ही उन्होंने वो पैसा market से निकाला उसके कुछ टाइम बाद tech stocks crash हो गए जब उन्होंने ये देखा तब वो डर गए और उन्हें लगने लगा कि अगर उन्होंने वो पैसा नहीं निकाला होता तो उनका बहुत बड़ा नुकसान हो जाता उन्हें ये भी लगने लगा कि अब तक जो हुआ है सब किस्मत से हुआ है और इसी वज़े से उन्होंने अपना सारा पैसा स्टॉक मार्केट से निकाल दिया और वापस फिक्स डेपोजिट में रख दिया दोस्तो अब ज़रा ध्यान से सुनिएगा क्योंकि मेन स्टोरी यहीं पर है तो 2003 में वो डेली में एक फ्लेट खरीदने की सोच रहे थे और इस परपस से वो युनिटेक कंपनी के आफिस गए जब उन्होंने युनिटेक कंपनी के लग्शिरिस आफिस देखा तब उन्होंने रिसर्च की और युनिटेक के बिजनिस से इंप्रेस होकर उन्होंने पांच लाक रुपे के स्टॉक खरीद लिये 2004 में युनिटेक के एक शेर की प्राइस लगभग एक रुपे थी और 2008 में सिर्फ 4 साल बाद एक शेर की प्राइस बढ़के 500 रुपे हो गई थी जिस वज़े से सिर्फ 4 साल में उनके 5 लाक रुपे 25 करोड रुपे बन गए थे आपको याद होगा कि 2008 में स्टॉक मार्केट क्रैश हो गया था और उस वक्त सभी कमपनी के शेर की प्राइस गिर गई थी लेकिन इन्होंने उस स्टॉक मार्केट के क्रैश होने से पहले ही अपने पैसे निकाल लिये थे तो कब आपको शेर खरीदना है और कब आपको शेर बेचना है ये सबसे जादा इंपॉर्टेंट है जिस दिन ये आप सीख गए उस दिन आपको समझी है शेर मार्केट आ गया और ये आप उस कमपनी में रिसर्च करकर और अपने एक्सपिरियन्स से ही सीख सकते हैं मैं आपको यहाँ पर एक बात क्लियरली बता देना चाहता हूँ कि अब आप यूनिटेक कमपनी के शेर खरीदने की मत सोचना क्योंकि 500 रुपे से गिरकर वो वापस एक रुपे पर आ चुका है और अब बढ़ने की भी उमीद नजर नहीं आ रही है जैसा कि मैंने आपको बताया कि मिस्टर राजीव खन्ना अपनी वाइफ के नाम पे ट्रेडिंग करते हैं तो उनकी वाइफ मिस्स डॉली खन्ना के पूर्टफोलियो में अभी लगबग 200 करोड रुपे के शेर्स हैं उन्होंने शेर मार्केट से कितना कमाया है ये तो नहीं पता लेकिन उन्होंने अपने एक लेक्चर में कहा था कि अगर शेर मार्केट में जाने से पहले मेरे पास 6 रुपे थे तो अभी मेरे पास 2000 रुपे हैं तो इस बात से आप पता लगा सकते हैं कि उन्होंने अपना टोटल पैसा साड़े तीन सो गुना से जाधा कर दिया है अगर बात करें मिस्टर राजीव खन्ना के strategy की तो आपने notice किया होगा कि जब भी वो किसी कमपनी के share करीते हैं तो पहले वो उस कमपनी पे research करते हैं कि वो उन्होंने पैसा लगा है वो किस type का business करती है तो फिर आपके नुकसान होने के बहुत ज़ादा chances होंगे तो जिस company में आप invest करने के सोच रो पहले उस company के बारे में अच्छे से जान लो तभी invest करो अब मैं आपको Mr. Rajiv खन्ना की एक advice बताता हूँ जो उन्होंने अपने एक lecture जर में दी थी तो उनका कहना है कि आपको share market में invest करना चाहिए और आप जितनी जादा young age में investment शुरू करते हैं उतना जादा ही आपका maximum returns आने के chances होते हैं तो दोस्तों अगर आप भी share market में invest करना चाहते हैं और आपके पास अपना DMAT or trading account नहीं है तो मैंने description में जो link दिया है वहाँ से आप अपना DMAT or trading account खोल सकते हैं मेरी आपको advice है कि शुरूआत में आपके पास जो extra पैसा है उसी पैसे को invest करें सारा पैसा invest ना करें क्योंकि share market में risk भी होता है पहले आप सीखें उसके बाद invest करें तब ही कमाई करने की सोचें अगर आपको यह वीडियो पसंद आ